नमस्कार दोस्तों, इंग्लैंड और ऑस्ट्रेलिया के बीच जो फर्स्ट टी ट्वेंटी मैच खेला जाएगा वो हम इस वीडियो के अंदर कवर करेंगे। एक बार फिर से दो स्ट्रॉन्ग टीम के बीच मैच है और लोग टीम किस तरीके की बना रहे हैं, लोग टीम बना रहे हैं कि ऑस्ट्रेलिया के ज़्यादा से ज़्यादा प्लेयर्स रख रहे हैं, क्योंकि स्कॉटलैंड से रिसेंटली उन्होंने सीरीज़ खेली थी, वहाँ पे ऑस्ट्रेलिया के ज़्यादातर प्लेयर काम कर रहे थे, लेकिन ये सीरीज़ डिफरेंट है और इंग्लैंड यार इंग्लैंड स्ट्रॉन्ग टीम है, तो इंग्लैंड से भी हमें कुछ प्लेयर्स रखने चाहिए, खासकर कुछ ऐसे प्लेयर्स हैं जिन्हें कैप्टन वाइस कैप्टन तक किया जा सकता है जो आज के मैच में इग्नोर हो रहे हैं। कौन से वो प्लेयर्स रहने वाले हैं, बैटिंग सेक्शन से कितने प्लेयर्स रखें, मैकगर्क का क्या करना है आज के मैच में, और बॉलिंग सेक्शन से बहुत कम बॉलर्स अगर आप ले पा रहे हैं तो आप गलती कर रहे हैं। वीडियो आप एंड तक देखना, सब कुछ मैं आपको डिटेल में समझाने वाला हूँ। बाकी वीडियो अगर आपको हेल्पफुल लगता है, कुछ सीखने को मिलता है, अच्छी विनिंग्स आज करना चाहते हो, लगातार चैनल के साथ जुड़े हुए अच्छे विनिंग्स कर रहे हो, तो चैनल पे वीडियो पे लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना। मैच टाइमिंग मैं आपको बता देता हूँ, 11 सितंबर को ये मैच है और रात के 11 बजे ये मैच खेला जाने वाला है, तो वीडियो उसके पहले चेक कर लेना और तैयार रहना, साढ़े दस पे टॉस हो जाएगा। बाकी इस टेलीग्राम पे अगर नहीं आए हो तो इस टेलीग्राम चैनल को भी ज्वाइन कर लेना, डिस्क्रिप्शन कमेंट सेक्शन में लिंक है, फ्री में आपको ज्वाइन करना है, कोई भी पैसा देना नहीं है। फाइनल अपडेट के साथ आपको टीम यहाँ पे मिलेगी और मैं आपको पहले ही बता दूं, जो टीम मैं आपको वीडियो में बताऊंगा ना वो फाइनल नहीं है, उसमें मैं चेंजेस कर सकता हूँ टॉस के अकॉर्डिंग। बिल्कुल आज के मैच में चेंजेस करने पड़ेंगे। तो टेलीग्राम पे अगर नहीं आया हो तो टेलीग्राम चैनल जल्दी से जाके ज्वाइन कर लो वीडियो को पॉज करके। चलिए पिच रिपोर्ट से शुरुआत कर लेते हैं। साउथहैम्पटन में ये मैच खेला जाएगा, इंग्लैंड की सरफेस पे मैच है। यहाँ की पिच बैटिंग फ्रेंडली है, बाकी सीमर्स अच्छा करते हैं और आप सबको पता है इंग्लैंड की सरफेस पे पेस एंड बाउंस अच्छा खासा मिलता है, तो जो पेस बॉलर्स हैं वो ज़्यादातर यहाँ अच्छा करते हैं। और आपने इंग्लैंड और स्कॉट सॉरी ऑस्ट्रेलिया और स्कॉटलैंड वाली सीरीज़ भी खेली होगी, इस ग्राउंड पर तो नहीं थी, लेकिन वो भी इसी तरीके के ग्राउंड थे जहाँ पे पेसर्स अच्छा कर रहे थे। तो आज के मैच में आपके पास पेसर्स भी होना चाहिए। क्या स्पिनर्स को बुरी तरीके से इग्नोर कर दें यार, कुछ क्वालिटी स्पिनर्स हैं दोनों ही टीम के पास, एक एक स्पिनर दोनों टीम से मुझे याद आ रहा है जो बहुत ही तगड़े स्पिनर्स हैं, तो यार उनको ड्रॉप नहीं किया जा सकता। कंडीशन के अकॉर्डिंग आप रिस्क ले सकते हो। चलिए एवरेज फर्स्ट स्कोर 172 है, मैं मान के चल रहा हूँ ऑस्ट्रेलिया फर्स्ट बैट कर रही है तो 180 से 200 के आसपास बना सकती है, क्योंकि ऑस्ट्रेलिया अपने बेस्ट प्लेयर के साथ खेल रही है। इंग्लैंड के अपने बेस्ट के साथ नहीं खेल रही है, इंग्लैंड भी अपने बेस्ट के साथ खेल रही है, लेकिन बेस्ट में बेस्ट जो सबसे बेस्ट उनका प्लेयर था वो इस सीरीज में भी नहीं खेल रहा है, जॉस बटलर है। तो उनसे मैं उम्मीद कर रहा हूँ इंग्लैंड से 180 के आसपास आप भी बना सकते हो, क्योंकि आपके होम ग्राउंड पे ये मैच खेला जाएगा। लास्ट मैच देख लो, साउथ अफ्रीका ने बनाए थे दो साल पहले 191, इंग्लैंड चेज नहीं कर पाई थी। छह विकेट पेसर्स निकाले, नौ विकेट स्पिनर, मतलब स्पिनर्स ने भी विकेट्स निकाले। उसके पहले इंडिया ने 198 बनाए तो इंग्लैंड चेज नहीं कर पाई।
तेरह विकेट पेसर, चार विकेट स्पिनर, उसके पहले इंग्लैंड 180, श्रीलंका चेज नहीं कर पाई। मतलब इस ग्राउंड के ऊपर चेजिंग आसान हो नहीं रही है। विकेट्स आपको ज़्यादातर गिरते हुए नजर आ रहे हैं, फर्स्ट इनिंग चाहे सेकंड इनिंग हो, खासकर सेकंड इनिंग्स में तो कुछ ज़्यादा ही विकेट्स गिरे हैं। तो जो भी टीम टॉस जीतने वाली है वो जहाँ तक है फर्स्ट बैट करने का डिसीजन लेगी, अगर वो पिछले मैचेस के अकॉर्डिंग देखे। लेकिन आप देखते हैं जो वुमेन्स, सॉरी वुमेन्स नहीं, जो भी टी ट्वेंटी मैचेस होते हैं, टीम वहाँ चेजिंग करने को देखती है क्योंकि कंपेरेटिवली चेजिंग आसान होती है। इस ग्राउंड पर चेजिंग उतनी अच्छी हुई नहीं है। इंग्लैंड की पॉसिबल इलेवन देखें तो कुछ इस तरीके की रहेगी। स्क्रीनशॉट अगर आपको लेना है स्क्रीनशॉट लेके रख लो। कुछ जो प्लेयर्स हैं जो वुमेन वुमेन बार बार नाम याद आ रहा है क्योंकि वुमेन्स मैचेस में लगातार खेल रहा हूँ और जो आयरलैंड इंग्लैंड वाली सीरीज़ है अब भी जस्ट मैंने उसका वीडियो बनाया, इसलिए women matches बार बार जुबान पर आ रहा है। बाकी यहाँ पे आप देखो तो लास्ट जो दी हंड्रेड था वहाँ के कुछ प्लेयर्स आपको यहाँ देखने को मिल रहा है जो बहुत तगड़ा वहाँ पे करके आ रहे थे। बॉलिंग सेक्शन में आपके लिए कवर करूँ, सबसे important bowler Jofra Archer, second important bowler Adil Rashid, चार चार ओवर्स दोनों के पूरे, महमूद तीन ओवर्स के आसपास और टोपली तीन ओवर्स के आसपास इनके रहेंगे। टोपली की पिटाई होती है, साफ साफ ओवर्स कट हो जाते हैं। तो ये दोनों तीन तीन ओवर्स वाले बॉलर हैं, चार ओवर्स वाले ये दोनों हो गए और चार ओवर्स वाला ही सैम करन है। तो ये जो तीन बॉलर्स हैं ये चार चार ओवर्स डालेंगे, ये दोनों तीन तीन ओवर्स डाल सकते हैं और तीन ओवर्स रहेंगे जेमी ओवरटन के, और एक आध ओवर अगर इनमें से कोई ख़राब कर रहा है तो लिविंगस्टन को मिलने के चांसेस रहेंगे। Will Jacks के चांसेस बहुत कम है कि इनको बॉलिंग मिले, तो आप ऑलराउंडर के तौर पे मत रखना, सिर्फ बैटिंग के तौर पे टीम में रखना और बैटिंग से ही ज़्यादा उम्मीद करना। चलिए डेथ ओवर कौन डालेगा, तो डेथ के लिए यार सैम करन इनकी टीम के स्पेशलिस्ट हैं। जॉर्डन खेलते तो जॉर्डन डेथ डालते, अब सैम करन के साथ यहाँ पे जोफ्रा आर्चर को एक दो ओवर्स डेथ के अंदर डालना चाहिए, टोपली डेथ के लिए नहीं जाने जाते। चलिए फिलिप सॉल्ट से शुरुआत करें, पैंतीस का इनका एवरेज है, रिसेंट फॉर्म अच्छा है। बाकी यार t20i में पिछले कुछ टाइम में बहुत अच्छा किया है, लगातार अच्छा कर रहा है और आज के मैच में भी मैं ये तो नहीं बोलूँगा कि फेल हो रहा है, ना तो बहुत तगड़ा करेंगे और ना ही एकदम फेल होंगे। तो आप टीम के अंदर रख लें क्योंकि बंदा चलता है तो बहुत तगड़ी पारियाँ खेल जाता है। तो फिलिप सॉल्ट मेरे पास डेफिनेटली रहेंगे। Will Jacks की बात करें, सोलह मैचेस के अंदर सोलह का एवरेज है, रीसेंट फॉर्म ठीक है क्योंकि पिछली जो सीरीज़ है वहाँ पे बॉलिंग मिल गई है और बैटिंग से भी ठीक ठाक किया है। अब आज के मैच में यार मैं Will Jacks से बहुत ज़्यादा उम्मीदें नहीं कर रहा हूँ। क्यों नहीं कर रहा हूँ? बॉलिंग तो बहुत रेयर है कि मिल जाए क्योंकि टीम के पास ऑलरेडी छः अच्छे बॉलिंग ऑप्शन हो रहे हैं, तो Will Jacks से बॉलिंग टीम कराएगी नहीं। बैटिंग के तौर पे सामने वाली टीम अपने बेस्ट बॉलर के साथ आई है, जो स्कॉटलैंड टीम के सामने ऑस्ट्रेलिया की बॉलिंग थी उसमें एक और नाम ऐड हो गया, वो जो आपको आगे पता चलेगा, और वो शुरुआत के विकेट्स लेने के लिए जाना जाता है। तो या तो सॉल्ट या तो Will Jacks किसी एक का विकेट थोड़ा जल्दी गिर सकता है। इसके बावजूद Will Jacks को मैं स्मॉल लीग में ले रहा हूँ, फिलहाल के तौर पे ज़्यादा रिस्क लूँगा नहीं। आपको रिस्क लेना तो Will Jacks पर रिस्क लिया जा सकता है आज के मैच के तौर पे। मौसरी की बात करें तो तिरसठ मैचेस के अंदर इक्कीस का एवरेज, पचास विकेट, अच्छा प्लेयर है और दी हंड्रेड के अंदर भी अच्छा किया था, टीम बॉलिंग भी वहाँ पे दे रही थी और बैटिंग भी अच्छी खासी दे रही थी।
एक और ऑप्शन था बॉलिंग ऑप्शन से, जो कि मैं भूल गया हूँ। तो Will Jacks के चांसेस तो और ही कम हो गए। अगर टीम फिर भी कोई बॉलर पिट रहा है तो मोस्टली को एक दो ओवर्स दे देगी, Will Jacks के चांसेस और ज़्यादा कम है बॉलिंग के, ठीक है। मोस्टली रिसेंटली अच्छा किया है, बैटिंग भी ठीक ठाक कर लेता है, बॉलिंग भी अच्छी कर लेता है। बैटिंग सेक्शन में दे के रखा है, फिलहाल कोई नहीं रख रहा है। अगर आप डिफरेंट करना चाहते हैं तो रख लो, पहला मैच इसलिए मैं नहीं रख रहा हूँ, ठीक है। जॉर्डन कॉक्स 123 मैचेस में उनतीस का एवरेज, रिसेंट फॉर्म ठीक ठाक है यार, अच्छा प्लेयर है, एक और अच्छा प्लेयर है। और बाकी यार ट्राई तो मैं कर नहीं पाऊंगा क्योंकि विकेट कीपिंग सेक्शन से इनकी टीम के पास ऑलरेडी एक अच्छा विकल्प है और ऑस्ट्रेलिया पे भी इंग्लिश है जिनका बैटिंग ऑर्डर नीचे नहीं है, तो बेहतर है आप उन्हीं को रखो। जॉर्डन कॉक्स नहीं है मेरे पास। सैम करन बारह का average, 52 wickets, bowling batting दोनों बहुत तगड़ी हो रही है और दी हंड्रेड के अंदर इन्हीं की टीम जीती है जहाँ तक मुझे याद आ रहा है, ओवल इनविंसिबल ही जीती है जहाँ पर उन्होंने बहुत अच्छा किया था। तो बॉलिंग भी अच्छी चल रही है, बैटिंग में भी मौका मिलता है तो बैटिंग भी तगड़ी कर जाते हैं। इनफैक्ट कैप्टन वाइस कैप्टन की सबसे बेहतर विकल्प है क्योंकि मैं समझ रहा हूँ पूरे चार ओवर्स आज के मैच में रहेंगे, ठीक है। लिविंगस्टन नहीं है यार टीम के अंदर, अच्छा प्लेयर है, बाकी बैटिंग ऑर्डर नीचे और बॉलिंग से भी ज़्यादा उम्मीद नहीं है कि ज़्यादा ओवर्स मिलेंगे। ओवरटन के साथ भी मैं नहीं जा पा रहा हूँ और यहाँ पे आप देखो तो यार बॉलिंग इनको बहुत ज़्यादा दी नहीं गई है दी हंड्रेड के अंदर, ठीक है। दो ओवरटन है, एक जेमी ओवरटन है और एक और दूसरे ओवरटन है, उनको थोड़ी बॉलिंग ज़्यादा मिलती है, इनको टीम बैटिंग के तौर पर ज़्यादा इस्तेमाल करती है। जोफ्रा आर्चर डेफिनेटली टीम में रहेंगे, फर्स्ट बॉल आए तो रख लेना, सेकंड बॉल आ रही है तो फिर यार ऑस्ट्रेलिया का बॉलर भी रखना पड़ेगा, तो वहाँ फिर हमें रिस्क लेना पड़ेगा। आदिल राशिद मेरे पास दोनों कंडीशन में कहीं ना कहीं दो तीन विकेट आज हो सकते हैं। महमूद मेरे पास नहीं रहेंगे और टोपली भी मेरे पास फिलहाल के तौर पर नहीं रहेंगे। बाकी यार इंग्लैंड की फर्स्ट बॉल आ रही है तो आप इंग्लैंड से थोड़े ज़्यादा बॉलर्स रख सकते हैं क्योंकि वहाँ पर फिर ऑस्ट्रेलिया के भी विकेट्स गिरेंगे। इंग्लैंड की बॉलिंग इतनी भी वीक नहीं है जितनी स्कॉटलैंड की थी, जैसे कि स्कॉटलैंड ने भी ऑस्ट्रेलिया के फिर भी थोड़े विकेट्स गिरा लिए थे, लेकिन इंग्लैंड थोड़े ज़्यादा विकेट्स इनके गिरा सकता है। यहाँ से अगर आप देखें तो कर्स बॉलिंग सेक्शन से एक ऑप्शन रहेगा, लेकिन जो लाइनअप मैंने आपको बताई है फिलहाल तो वही प्लेयर्स खेलते हुए नजर आएंगे। ऑस्ट्रेलिया की पॉसिबल इलेवन देखें तो कुछ इस तरीके की इनकी पॉसिबल इलेवन रहेगी। यहाँ से भी चेंजेस मुझे नहीं लगता कोई टीम करेगी। और एक जो बेस्ट प्लेयर बेस्ट बॉलर जिसकी मैं बात कर रहा था वो आ गया है, तो वो प्लेइंग इलेवन में खेलता हुआ नजर आएगा। हैजलवुड की मैं बात कर रहा था, चार ओवर्स इनके पूरे हैं। बार्टलेट चार ओवर, एबोट चार ओवर, मैडम जैम्पा चार ओवर्स, ठीक है, चार ओवर्स और बचे, दो दो ओवर्स डालेंगे स्टोइनिस और कैमरन ग्रीन। तो ये इनके पास शायद बॉलिंग ऑप्शन है। डेथ कौन डालेगा? डेथ के लिए सीन अबाउट जाने जाते हैं और इनके साथ बार्टलेट, बार्टलेट तो खैर शुरुआत में बॉलिंग ज़्यादा कर रहे हैं, हैजलवुड भी यार शुरुआत का बॉलर है, तो मैं उम्मीद कर रहा हूँ कैमरन ग्रीन या स्टोइनिस में से कोई एक इनके साथ डेथ डाल सकता है और हो सकता है एक आध ओवर हैजलवुड का भी डेथ में बच जाए, ठीक है। चलिए फ्रेशर मैकगर्क तीन मैचेस स्कॉटलैंड के अगेंस्ट परफॉर्म नहीं कर पाए। भाई आप स्कॉटलैंड के अगेंस्ट ही परफॉर्म नहीं कर पाए हो तो अब हम इंग्लैंड के अगेंस्ट कैसे ट्राई कर लें। हालांकि ऐसा नहीं है कि चल नहीं सकते, चल सकते हैं, लेकिन यार इंग्लैंड के पास तो और ज़बरदस्त बॉलर है, स्कॉटलैंड के पास तो फिर भी बॉलर्स नहीं थे, आप कहीं पे विकेट दे गए। तो आज के मैच में यार मैकगर्क मैं स्मॉल लीग में तो रख नहीं पा रहा हूँ, रखने का मन तो है क्योंकि बंदा चलता है तो बहुत ताबड़तोड़ चलता है, लेकिन आपने अभी तक प्रूफ नहीं किया। एक आध मैच में आप प्रूफ करेंगे फिर आगे से हम अपनी टीम के अंदर रख सकते हैं। ट्रेविस हेड बत्तीस का एवरेज, रिसेंट फॉर्म बढ़िया है, टीम के अंदर भी रखो, कैप्टन वाइस कैप्टन किया तो जा सकता है, लेकिन मैं यार ऑलराउंडर्स को रखूँगा क्योंकि यहाँ पे इंग्लैंड के पास भी अच्छी बॉलिंग है, तो ऐसा नहीं है आप स्कॉटलैंड की तरह उनको बूंद बना दे, ठीक है, बना सकते हो क्योंकि आपकी बैटिंग में स्किल्स है, लेकिन मैं ऑलराउंडर बेहतर विकल्प समझ रहा हूँ कैप्टन वाइस कैप्टन के लिए, इसलिए उनके साथ जा रहा हूँ। ट्रेविस हेड को ग्रैंड लीग में जरूर कैप्टन वाइस कैप्टन ट्राई करना। मिचेल मार्श बत्तीस का एवरेज, सत्रह विकेट बॉलिंग करते नहीं है, बैटिंग के तौर पर रख सकते हो, और आज चांसेस कम है कि मिचेल मार्श मजाक करें। स्कॉटलैंड के सामने मजाक बनते थे, सेकेंड मैच में हालांकि बस किया था, बाकी मैचेस में नहीं किया था। यहाँ नहीं करेंगे क्योंकि यहाँ इंग्लैंड है और इंग्लैंड से अगर आपने मजाक किया तो इंग्लैंड आपका मैच भी ले जा सकती है। जॉश इंग्लिस इकतीस का एवरेज, रिसेंट फॉर्म अच्छा यार, बेहतरीन बैट्समैन है और लोग इनको हल्के में ले लेते हैं। अब आज के मैच में फर्स्ट बैट आ रही है तो इंग्लिश को फिर से रखो, पीछे बैटिंग आ रही है तो भी रखे जा सकते हैं, लेकिन पीछे बैटिंग में मैं फिर इंग्लैंड का एक्स्ट्रा बैट्समैन या ऑस्ट्रेलिया का एक्स्ट्रा बॉलर रखना चाहूँगा क्योंकि उनकी फर्स्ट बॉल रहेगी। स्टोइनिस दोनों कंडीशन में मेरे पास रहेंगी, इकतीस का एवरेज है, चवालीस विकेट है, रिसेंटली बॉलिंग भी बहुत तगड़ी कर रहे हैं और बैटिंग तो स्कॉटलैंड के अगेंस्ट उतनी मिली नहीं, यहाँ पे बैटिंग मिलने के चांसेस भी ज़्यादा रहेंगे, तो कैप्टन वाइस कैप्टन की सबसे सेफ चॉइस है, फर्स्ट बैट आ रही है तो इनको रख सकते हो। कैमरन ग्रीन की बात करें तो छब्बीस का इनका एवरेज, ग्यारह विकेट्स, रिसेंट फॉर्म, यार मार्श पता नहीं इनको कोई कोटे के थ्रू <laughs> ये अपनी टीम के अंदर आए या क्या यार, लेकिन मार्श इनको बहुत ज़्यादा मौका देते हैं। मतलब लास्ट सीरीज़ के अंदर टीम के पास हार्डी भी था जो one down two down batting के लिए ही जाना जाता है। आपने अगर बीबीएल देखा होगा तो वन डाउन या टू डाउन वहाँ बैटिंग आते हैं, पूरे चार ओवर्स डालते हैं, लेकिन ना तो यहाँ पे उनको बैटिंग दी, one down two down three down batting ही नहीं दी भाई। हार्डी को सिर्फ बॉलर के रूप में इस्तेमाल किया और वहाँ पे भी सिर्फ दो ओवर्स दिए, जबकि ग्रीन पीछे बैटिंग करता है उसको वन डाउन और वन डाउन नहीं टू डाउन उनको बैटिंग ऑर्डर का मौका मिला था। तो ग्रीन को ज़्यादा मौका मिचेल मार्श देने की कोशिश कर रहे हैं, तो अब भाई ज़्यादा मौका मिल रहा है तो बंदा परफॉर्म कर ही देगा, तो हम आज के मैच में फिर रिस्क नहीं लेंगे। बाकी बहुत ज़्यादा उम्मीद है मुझे आज नहीं है क्योंकि आज क्वालिटी बॉलिंग सामने है और क्वालिटी बैट्समैन भी सामने है, तो विकेट्स मिलने के चांसेस तो ना के बराबर है। बैटिंग में हो सकता है प्रमोशन मिल जाए फिर से, तो बीस तीस रन वाली पारी खेल जाए, तो सेफ के तौर पर मैं टीम के अंदर रख रहा हूँ। कैप्टन वाइस कैप्टन तो मैं गलती से भी नहीं करूँगा, ठीक है। टिम डेविड नहीं है टीम के अंदर क्योंकि बैटिंग बहुत कम मिलती है। सीन एबॉट को फर्स्ट बॉल अगर ऑस्ट्रेलिया की आ रही है तो रख लेना। बार्टलेट अच्छा बॉलर है लेकिन मैं रख नहीं पा रहा हूँ यार अपनी टीम के अंदर क्योंकि दोनों ही टीम बहुत बेहतर हो रही है, तो किसी ना किसी पे तो रिस्क लेना पड़ेगा। तो बार्टलेट फिलहाल नहीं है टीम के अंदर, फिलहाल तो मैंने एबोट को भी नहीं रखा है। फर्स्ट बॉल अगर ऑस्ट्रेलिया की आ रही है तो रखूँगा, ठीक है। एडम जैम्पा लगातार अच्छा कर रहा है, फिर से एक दो विकेट्स हैं तो मेरे पास रहेंगे और इंग्लैंड के प्लेयर्स स्पिनर्स पर फंसते भी हैं। हैजलवुड की बात करें, फर्स्ट बॉल के अंदर हैजलवुड मेरे पास रहेंगे और अगर फर्स्ट बॉल नहीं है तो फिर मैं जॉफ्रा आर्चर को अपनी टीम के अंदर रखूंगा। भाई बहुत मुश्किल हो रहा है टीम बनाने के लिए क्योंकि हमें बैट्समैन भी अपनी टीम के अंदर रखने हैं, क्योंकि बैट्समैन अगर चल गए तो इंग्लैंड की सरफेस पे बहुत अच्छा स्कोर होता है, फिर वहाँ पे कोई बैट्समैन ही आपको धोखा दे सकता है। धोखे से मेरा मतलब है बैट्समैन ही आपकी टीम ख़राब करवा सकता है। तो बैट्समैन को थोड़ा मैंने बैलेंस टीम बनाने की कोशिश की, इसलिए बॉलर्स मेरी टीम में फिलहाल थोड़े कम आए। Captain vice captain Stoinis Sam Curran दोनों बेहतर चॉइस है। सीन एबोट को फर्स्ट बॉल आ रही है तो रख सकते हो। इसके अलावा Will Jacks, Travis Head दोनों ओपनर बैट्समैन, दोनों ताबड़तोड़ बैट्समैन। अगर आप बैटिंग सेक्शन से प्रेफर कर रहे हैं तो ये दोनों को रखा जा सकता है, ठीक है। जीएल में फिक्स प्लेयर्स देखें तो विकेट कीपिंग से तो रोटेट करो। इंग्लिश की फर्स्ट बैट है वो ज़्यादा अच्छा कर सकते हैं, फिलिप सॉल्ट की फर्स्ट बैट है वो अच्छा कर सकते हैं। बैटिंग सेक्शन से ट्रेविस हेड मेरे पास है, Green, Will Jacks, Sam Curran और स्टोइनिस, और यहाँ पे एडम जैम्पा। ये जो पांच प्लेयर्स छह प्लेयर्स आपको दिख रहे हैं ये मैक्सिमम टीम में रखना है। अब डिफरेंट किन प्लेयर्स को हम ट्राई कर लें तो पहला नाम है जोफ्रा आर्चर। लोग हल्के में ले रहे हैं आर्चर को, भाई आर्चर को मैं रखूंगा, फर्स्ट बॉल आ रही है तो। इसके अलावा हैजलवुड को भी कम लोग ट्राई कर रहे हैं, Adil Rashid, Sean Abbott, Josh Inglis, ये पांच में से तीन प्लेयर्स आज के मैच में डेफिनेटली आग लगाएंगे। अब मैं आपको ये भी बता दूं कौन से बड़े प्लेयर पे आप रिस्क ले सकते हो अगर आप ड्रॉप करना चाहें। पहला नाम तो यार है कैमरन ग्रीन और दूसरा है लिविंगस्टन। दोनों से मुझे बहुत ज़्यादा उम्मीदें नहीं है, ठीक है। जो लोग सेफ जाना चाहते हैं वो तो रख लो दोनों को। लिविंगस्टन को तो फिर भी लोग ड्रॉप कर देंगे क्योंकि उनकी बॉलिंग के चांसेस थोड़े कम है। कैमरन ग्रीन को बहुत सारे लोग ट्राई करेंगे क्योंकि ऑस्ट्रेलिया और स्कॉटलैंड की सीरीज़ में सबसे ज़्यादा मौका मिला है, लेकिन अब थोड़ी सामने स्ट्रॉन्ग टीम है तो मैं समझ रहा हूँ कैमरन ग्रीन के पास बहुत ज़्यादा मौका नहीं रहेगा। दो ओवर्स के आसपास रहेंगे, टीम मजाक नहीं करेगी कि पूरे चार ओवर्स दे दे, क्योंकि सामने वाली टीम के सामने अगर ग्रीन ने चार ओवर्स डाले तो ये बहुत बन सकते हैं। तो इनको दो ओवर्स के आसपास ही मिलेंगे और बैटिंग भी पीछे तरफ ही करेंगे, तो आज हो सकता है उतना बेहतर ना कर पाएँ। अब हम स्मॉल लीग की टीम देख लेते हैं। उसके पहले वीडियो अगर आपको हेल्पफुल लग रहा है, कुछ सीखने को मिल रहा है, पसंद आ रहा है, तो वीडियो में एक लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो। चलिए दोस्तों टीम पे फोकस हम कर लेते हैं। उसके पहले अगर इस टेलीग्राम पे नहीं आए हो तो इस टेलीग्राम पे आ जाना, क्योंकि फाइनल टीम अपडेट के साथ आपको यहीं पे मिलती है। और आयरलैंड और इंग्लैंड वाली जो सीरीज़ है, जो वुमेन मैच चल रहे हैं, उनकी टीम भी आपको इसी टेलीग्राम पे मिलती है। पहले मैच में क्लीन स्वीप किया था, सेकंड मैच उतना अच्छा नहीं रहा है। I hope ये वीडियो मैच से पहले अपलोड हो जाएगा, तो अगर आप उस मैच का वीडियो नहीं देख पाए तो उस मैच का वीडियो भी देख लो। इसी चैनल पे आपको उस मैच का वीडियो भी देखने को मिलेगा और उस टीम, उस मैच की टीम भी आपको मिलेगी। तो वो वाला मैच भी हम खेल रहे हैं। इस वाले मैच में टेन प्लस वन का कॉम्बिनेशन भी मैं आपको प्रोवाइड करूँगा और सेवन प्लस फोर की टीम भी मैं आपको प्रोवाइड करने वाला हूँ। तो टेलीग्राम चैनल पे दोनों ही टीम आपको मिल जाएंगी। टेन प्लस वन में खेल रहा हूँ इस ऐप के अंदर, Myfab11 के अंदर, जहाँ zero percent T D S और zero percent G S T लग रहा है। तो अगर आप भी ऐसे ऐप के अंदर खेलना चाहते हैं जहां सारा प्रॉफिट आपका हो, आपका कोई भी लॉस ना हो जी एस टी और टी डी एस देने में, तो आप इस ऐप के ऊपर खेल सकते हो। लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन कमेंट सेक्शन में दे दिया है। फाइनल टीम इसकी मैं आपको टेलीग्राम पे दे दूंगा। कोई भी प्रॉब्लम अगर इस ऐप से रिलेटेड आ रही है तो आप कमेंट्स में पूछ सकते हैं, मैं वो प्रॉब्लम इस ऐप की सॉल्व भी करा सकता हूँ।
और अगर कोई प्रॉब्लम आपकी आती है तो कमेंट्स में मैं आपके आंसर भी देने वाला हूँ। तो आप इस ऐप के अंदर खेल सकते हो, भरोसे वाला ऐप है। मेरा इन्वेस्टमेंट दोनों के अंदर सेवन प्लस फोर और टेन प्लस वन दोनों में फिफ्टी फिफ्टी परसेंट होने वाला है। तो अगर आप किसी ऐप में इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं तो दोनों में करना ज़्यादा अच्छा है, क्योंकि कई बार हम समझते हैं कोई मैच सेवन प्लस फोर के लिए अच्छा है तो उसमें हम टेन प्लस वन में भी रॉक कर देते हैं। तो बेहतर है आप दोनों में अपना इन्वेस्टमेंट फिफ्टी फिफ्टी परसेंट रखो। दोनों की टीम आपको टेलीग्राम पे मिलेगी, कुबेरा की भी और Myfab11 की भी। चलिए डिस्कशन करेंगे विकेट कीपिंग सेक्शन से। तो विकेट कीपिंग में मेरे पास सॉल्ट है और यार इंग्लिश को भी मैं लेना तो चाह रहा हूँ यार, लेना तो चाह रहा हूँ क्योंकि प्लेयर अच्छा है, प्लेयर बहुत कम है, बहुत कम धोखा देता है और ये ऐसा विकेट कीपर है जिसका बैटिंग ऑर्डर बहुत पीछे नहीं है और इंग्लैंड सामने टीम है तो इनकी बैटिंग आ ही जाएगी। तो इंग्लिश को मैं रखना चाहूँगा अगर फर्स्ट बैट आती है ऑस्ट्रेलिया की। बाकी सॉल्ट को यार मैं रिस्क नहीं लेना चाहूँगा ड्रॉप करने का, क्योंकि चलता है बंदा तो बहुत तगड़ा चल जाता है। बैटिंग सेक्शन से मार्श और हेड हमारे पास है। और क्या चॉइस है? यहाँ से मैकगर्क का आपके पास एक चॉइस रहेगी, रखना है, बैक करना है तो कर लो, मैं तो नहीं कर पा रहा हूँ। लिविंगस्टन एक चॉइस रहेंगे, लेकिन लिविंगस्टन मुझे उतना बेहतर विकल्प लग नहीं रहा है। मोस्टली एक ऑप्शन जरूर है जिनको मैं समझ रहा हूँ एक से दो ओवर्स भी मिल सकते हैं और बैटिंग ऑर्डर भी वन डाउन या टू डाउन ही आएंगे। तो इनके पास एक मौका है, जो लोग डिफरेंट ट्राई कर सकते हैं वो इनको रख सकते हैं। ऑलराउंडर सेक्शन से मेरे पास स्टोइनिस है, सैम करन है, Will Jacks है, ग्रीन है, जिसमें से ये जो दो ऑलराउंडर्स हैं इनके साथ थोड़ा सा मजाक हो सकता है, जिसमें Will Jacks को बॉलिंग मिलने के चांसेस बहुत कम रहेंगे और कैमरन ग्रीन हो सकता है इनकी बैटिंग ना आ पाए, या तो बॉलिंग से तो सिर्फ दो ही ओवर्स है, बैटिंग हो सकता है ना आ पाए। तो ये दोनों ऑलराउंडर्स पे आप रिस्क ले सकते हो। बॉलिंग सेक्शन से बात करें तो जैम्पा हमारे पास है, आदिल राशिद, हैजलवुड और जोफ्रा आर्चर, ये चार बॉलर्स मेरे पास है, जिसमें से दो स्पिनर्स के साथ मैं जा रहा हूँ और दो पेसर्स के। अब हैजलवुड और जोफ्रा आर्चर इनमें से किसी एक को आप ड्रॉप करना चाहते हैं तो ड्रॉप करके, जिसकी फर्स्ट बॉल नहीं है उसको ड्रॉप करके जॉश इंग्लिश को अपनी टीम के अंदर रख सकते हो। मैं फिलहाल दोनों के साथ जा रहा हूँ। अगर ऑस्ट्रेलिया की फर्स्ट बॉल आ रही है तो जोफ्रा आर्चर की प्लेस पे या तो आप इंग्लिश को रख लो या तो फिर आप रख सकते हो सीन एबोट को, जो डेथ ओवर्स डालेंगे। तो सीन एबोट ज़्यादा बेहतर विकल्प रहेगा क्योंकि चेसिंग ऑस्ट्रेलिया की आ रही तो हो सकता है इंग्लिश के पास ज़्यादा मौका ना रहे, है ना। और क्या ऑप्शन है? और यहाँ पे आपके पास ऑप्शन है बार्टलेट का एक ऑप्शन है, रख सकते हो तो रख लो यार, बाकी बहुत बेहतर प्लेयर्स हो रहे हैं इसलिए काफ़ी सारे इंपॉर्टेंट प्लेयर्स हमें छोड़ने पड़ रहे हैं और ऑलराउंडर्स को ड्रॉप करने का रिस्क पहले मैच के अंदर लेना थोड़ा ख़तरनाक हो सकता है। तो ग्रीन यार मुझे लग रहा है ग्रीन की परफॉर्मेंस आज उतनी नहीं आ रही है, तो ग्रीन पे अगर आप रिस्क लेना चाहते हैं और Will Jacks पे रिस्क लेना चाहते हैं तो उसकी प्लेस पे एक्स्ट्रा बॉलर को अपनी टीम के अंदर बढ़ा सकते हैं, इनफैक्ट एक्स्ट्रा विकेट कीपर भी रखा जा सकता है। सैम करन को मैंने कैप्टन किया है, स्टोइनिस को वाइस कैप्टन किया है। फर्स्ट बैट अगर स्टोइनिस की आ रही तो स्टोइनिस को मैं फिर कैप्टन करना चाहूँगा और सैम करन की फर्स्ट बैट है तो सैम करन बेहतर चॉइस है क्योंकि फिर बैटिंग भी कर जाएंगे और बॉलिंग से भी थोड़े बहुत विकेट्स हो सकते हैं, ठीक है।
बाकी यहाँ पे हेड को बहुत सारे लोग कर रहे हैं, अगर आपको रखना है तो हेड को रख सकते हो, और ग्रीन को भी बहुत सारे लोग रख रहे हैं और Will Jacks को भी रख रहे हैं। तो बहुत सारे विकल्प में लोग फंसे हुए हैं। मैं थोड़ा ऑलराउंडर्स के साथ जाऊंगा जो अपनी अपनी टीम के बेस्ट ऑलराउंडर्स हैं और जो बॉलिंग बैटिंग दोनों करेंगे, दोनों की कंफर्मेशन है। स्टोइनिस को टीम प्रमोट कर देती है अगर उनकी बैटिंग नहीं आती तो भी, जैसे आपने सेकंड मैच के अंदर देखा। तो कुछ इस तरीके की हमारे फिलहाल टीम हो रही है। फाइनल टीम अपडेट के साथ आपको इस टेलीग्राम पे मिलेगी, तो ये टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लो। तब तक वीडियो हेल्पफुल लगा है, पसंद आ रहा है तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लो। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you and thank you so much.